नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। CAA को लेकर जहां देश भर में विरोध प्रदर्शन देखने को मिले हैं, कई जगहों पर हिंसक विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ये विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है। जी हां, बता दें आपको कि bhim army प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने यहां भारत बंद का ऐलान किया है। जी हां, आज भारत बंद का ऐलान किया है। करीब दो हफ्ते पहले bhim army प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने तेईस फरवरी को भारत बंद करने का ऐलान किया था और सभी राजनीतिक पार्टियों से ये अपील की थी कि इस बंद ऐलान बंद पर भारत बंद पर उनका सहयोग किया जाए। जी हाँ, बता दें आपको कि ये भारत बंद का जो ऐलान किया गया था उसमें आपको बता दें कि उनके मुताबिक ये बंद केंद्र सरकार के संविधान विरोधी, आरक्षण विरोधी और गरीब विरोधी रवैये के खिलाफ बुलाया गया है। बंद को देखते हुए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो है सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। पुलिस की इसमें बता दें आपको कि इस इंतजाम में पुलिस गश्त भी बढ़ा दी गई है। जहां अगर बात करें CAA को लेकर, तो CAA को लेकर तो जिस तरह से अगर बात करें तो मुद्दा बना रहा, शाहीन बाग का भी मुद्दा बना रहा यहाँ पर, जहां पर महिलाएं विरोध प्रदर्शन पर बैठी हुई हैं। और अगर CAA को लेकर देखा जाए तो कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं अभी भी। इसके अलावा bjp सरकार का ये कहना है कि सबसे पहले जो विरोध कर रहे हैं वो एक बार CAA को समझ लें, अच्छी तरह से उसे समझ लें, इसके बाद जो भी उनकी शंकाएं हैं, जो भी उनके सवाल हैं वो सरकार के सामने रखें, सरकार उनके जवाब देगी। जी हाँ, CAA के अनुसार जो बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए अल्पसंख्यक, प्रताड़ित अल्पसंख्यक हैं, उनको CAA के तहत कुछ शर्तों के आधार पर यहाँ पर नागरिकता दे दी जाएगी। लेकिन शर्त में ये भी है कि वो गैर मुस्लिम समुदाय का होना चाहिए और इसी वजह से देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर धर्म को फोकस किया गया और इसी वजह से यहाँ देश भर में विरोध प्रदर्शन देखने को मिले हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि प्रदर्शनकारियों का कहना है कि CAA को वापस लिया जाए या फिर संशोधन किया जाए। यहाँ पर अगर बात करें CAA को लेकर तो जिस तरह से bjp सरकार ने ये कहा है, गृह मंत्री अमित शाह ने अपनी एक रैली में कहा था कि कोई कुछ भी कर ले लेकिन CAA वापस नहीं होगा। CAA किसी की नागरिकता छीनता नहीं है बल्कि नागरिकता देने के लिए है। लेकिन अगर प्रदर्शनकारियों की बात मानी जाए, प्रदर्शनकारियों का कहना है कि अगर nrc लागू होता है तो nrc में तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अपनी नागरिकता नहीं साबित कर पाएंगे और वो अलग हो जाएंगे। लेकिन अगर वो मुस्लिम है तो उनके लिए परेशानी बन सकता है और अगर वो मुस्लिम नहीं है तो उन्हें CAA के जरिए नागरिकता दे दी जाएगी। और इसी वजह से देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। वही बता दें आपको कि आज भारत बंद का ऐलान किया है।
भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने। बता दें आपको कि उन्होंने दो हफ्ते पहले ही उन्होंने तेईस फरवरी को बंद का ऐलान किया था। उन्होंने सभी से अपील भी की थी, बंद की तैयारी में जुटे हुए थे। वहीं ये राजनीतिक पार्टियों से भी अपील की। वहीं बता दें आपको कि इस बीच चंद्रशेखर आजाद ने एक बार फिर आज सुबह ही बंद में शामिल होने की अपील की थी। उन्होंने क्या कहा था, Twitter पर लिखा, मेरी बहुजन, मेरी पूरे बहुजन समाज से अपील है कि जो भारत बंद का ऐलान किया गया है, अपील है कि नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाना हमारा मौलिक अधिकार है, इसलिए शांतिपूर्ण ढंग से भारत बंद करवाएं, किसी भी अप्रिय घटना से बचें। भाजपा के लोग आपको उकसाने की कोशिश करेंगे, किसी भी प्रकार के उकसावे में ना आए। ये उन्होंने सुबह जो है Twitter पर ट्वीट करके लोगों से अपील की है। अब इस जानकारी पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ और अपने सुझाव देना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर हम सुझाव की बात करते हैं तो आपके सुझाव महत्वपूर्ण हैं। हमें ये ज़रूर बताएं कि यहाँ पर किस तरह की खबरें आपको पसंद आ रही हैं और तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।